ना फिसलो इस उमीद में कि कोई तुम्हें उठा लेगा, सोचकर मत डूबो धरिया में कि कोई तुम्हें बचा लेगा ये दुनिया तो एक अड़ा है तमास भीनों कव मेरे यार, देखेगा कोई मुसीबत में, तो यहां हर कोई मजा लेगा नमस्कार साथियों, PBR स्टेडी में आपका मैराज कुमार बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, आपकी ये कलास अब फिर से चल चुकी है, अपनी पुरानी स्पीड में, जिसको कहते थे कि मैं था आएगी नी, बलकि दवड़ेगी, जी हां बिलकुल दवड़ेगी, कैसे आधा पढ़ाई होगी, गागर में सागरवाली तलास होगी, फरेक्शन का टाइफ हम लोग पढ़ेगे, टाइफ आफ फरेक्शन, इंगलीस में इसको फरेक्शन बोलता है, हिंदी में भिन बोलते हैं, सबसे पहला टाइफ है, इसमें छे परकार की मुक्य रूप से भिनने होती हैं पहला है उचित भिन जिसको प्रापर फ्रेक्शन बोलते हैं इनकी साटकट में मैं आपसे पहचान अगर करवा दूं तो जिस भिन का अंस बड़ा हो और हर छोटा हो यह उल्टा हो गया इसका है अनुचित का ठीक है हाँ जिस भिन्न का अंस बड़ा हो और हर छोटा हो एक जाम पर यहां फे देख लो यह अंस छोटा हो हर बड़ा हो यह क्या है बच्चा यह है उचित भिन्न या प्रापर फ्रेक्शन ठीक है दूसरा अनुचित भिन्य या improper fraction जिस भिन्य का अंस मतलब नीचे की गिंती छोटी हो उपर वाली बड़ी हो वो अनुचित भिन्य या improper fraction का लाएगी ये दोनों में अंतर है कि नहीं बच्चा ये ये तो ठीक है example इस में तो कोई दिक्कत नहीं याँ पर उपर वाली गिंती बड़ी होना चाहिए, यह ऐसा होना चाहिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चलो, यह हो गया यह क्या है, यह अनुचीत बिन्न है इम्प्रॉपर फ्रेक्षम है, यानि कि उपर का गिंती जो है जिसे अंस बोलते हैं हम लोग इंगलिस में denominator बोलते हैं वो greater than होनी चाहिए इसको अगर आप चाहो तो ऐसे भी तो लिख सकते हो ना यह कंडिशन होनी चाहिए तब अनुचित भिन या फिर इंप्रॉपर फ्रेक्शन बनेगी समझ गए जबकि इसका जश्ट उल्टा होता पडोसी भाई 36 का अंकड़ा वाला यह इसमें नीचे का गिंती जो है वो बड़ी होती उपर की छोटी होती इसमें नीचे की छोटी भंचानीव घर बठे-गडिशत अगला है मिसर बिन मिस्रविन या फिर इसे मिस्रित बिन बोलते हैं मिस्ट्फ्रेट्टि तो थोड़ा सा अलग लग रहा ना मिस्रित ठीक है क्या होता बच्चा मिस्रित बिन जिसे English में मिक्स्ट्रफ्रेक्षन बोलते हैं इसके नाम सही लग रहा है इसमें कुछ मिलावट है मिलावट तो आज कल दुनिया में सब चीज में हां हर चीज में मिलावट है कोई ऐसा चीज सुद्ध नहीं मिल रहा है दुनिया में हवा भी सुद्ध नहीं मिल रही उसमें विसाली गंदगी मिली है ना देखो मिश्रिद विन्न क्या होता मिक्स्ट फ्रेक्शन इसमें दो भिन्नों को आपस में मिला के मिक्चर कर देते हैं संकरण करवा देते हैं जैसे अभी देखते थे आप पहले देशी जाती के जानवार आते थे हां देशी इंस से जो तीन है यह क्या है कौन सी संख्या कहेंगे इसे एक क्या हो गई दोनों भिन्न एक में मिल जाती तो मिफरित भिन्न या फिर mixt fraction बनती है ये कब बनती है जब ऐसी condition होती तब मतलब जब हर छोटा अंस बड़ा होता है तो mixt fraction का जनाम होता इसमें से ये आप समझ गए नीचे है एक equivalent fraction क्या है equivalent fraction अब ये equivalent fraction कौन से जानवर का नाम है ये भी देखलो ध्यान से इसमें कौन सी बड़ी मुसीबत है चलो प्यार से देखो बच्चा ये जो है न इक equivalent मतलब समानता का अधिकार आपने सुना था सुना था न कि भईया इस देश में रहने वाले हर एक बेक्ति को क्या होगा समानता का अधिकार मिलेगा न कि किसी भी इस तरी पूरुसिया जाती धर्म की आधार पर कोई भी सरकारी संस्थान में उनके साथ दो तरह का वेवार नहीं होगा ना रहेंगे सरकारी संस्थान ना होगा वेवार आजकल की हमारी सरकार की ये कंडिसन है ना रहेगा बाफ न बज़ेगी बास उरी बाकी ज़्यादा बोलेंगी तो पॉलिटिकल हो जाएगा चलो बात छोड़ दो यहीं पे आगे देखो तो equivalent fraction का मतलब यह होता है कि जैसे कोई एक भिन है तीन बटा मालो 17 इसमें किसी एक निश्चित संख्या से गुड़ा कर दें या भाग कर दें एक निश्चित संख्या से बराबरी का मामला होना चीज जैसे आपने देखा होगा जब हम लोग छोटे थे तो मम्मी पापा लो दो लेके आएंगे एक अगर मिल रहा पैसा नहीं तो एक कोना लाएंगे ठीक है कहेंगे रें दोनों लड़े जाएंगे कट मर जाएंगे इक आज करने का यह मतलब है की इसमें हम जिस भी संख्या से गुड़ा करेंगे दोनों में करेंगे ओपर और नीचे दोनों में तो CHA का 3 में गुड़ा करोगे बत्चा तो 12 हो जाएगा और चार काईस में गुड़ा करोगे तो सत्तरा चौका बावन सेवन्टीन फोर्जा 52 होता है कि नहीं ऐसे कर लो कि जो लग रहा गलत है क्या चार सत्य अथाइस सत्रा चौका अडशाट होता है यार जती करवा दिये न कि टेबल आता है कि नहीं आता कमेंट करना टे मिल जाए वैसे तो सब्ता में एक दो वीडियो मिल जाए ठीक है बहुत है रात के नौ बजे से एब्री डे आपको ये वीडियो मिल जाएंगे सुबह सात बजे से भी मिल सकते हैं तो आप टाइम याद रखें और टाइम पे कलास में जरूर आ जाया करें कोई परकार की इं जो जी 1268 होगा क्या होगा कि सतरा बट तीन बटा सतरा का जो तुल्ल भिन है बारा बटा अड़साट होगी यह थोड़ा बड़ा हो गया काओगे यह तो पल्ले नहीं पड़ रहा है मत टेंसान लो बने रहो हमारे साथ जाना मत देखो अगर मैं कहूंग कि एक बटा तीन का इक वालियंट फ्रेक्शन बताओ बच्चा इनको दोनों को पकड़ लो इनमें दो से गुड़ा कर दो उपर दो से करो के दो एक कम दो और दो त्याई च्छा यानि आप कह सकते हो कि एक बटा तीन की तुल्ल भिन जो है दूई बटा च्छा है कुछ लोग का गुड़ा करक भी तुम बना सकते हो यह लो आठ बटा यहां पर बारा इनको हमें क्या करना तुल्ल भिन बनाना है तो बच्चा इनको भाग दे दो एक निश्ची संख्या से चलो देखो समझो कहानी समझो यह एक बटा तीन का तुल्ल भिन दो बटा च्छा उपर मैंने बता दिया था उ पहले होगा करता था हम लोग बराज जाते थे अब तो पता नहीं क्या सिष्टम हो गया कुछ सब अलग हो गया देखो आठ बटा बारा यहां पर समझो पहले जाने दो अनसर हर दोनों में एक निश्ची संख्या से भाग करेंगे कैसे इसमें भी दो से भाग कर लो बचा और आठ में भी दो से हowałकर करना है थोड़ा सा इसमें जुगार बना लो इसको उपर करके के को गंदा कर दिया अयर देखो दोनों में भाग करना ऐं आग यह हर कि समझ रहो ना हम क्या करने वाले हैं हमने यह विन हमारी रियल में थी आठ बटा बारा इसको हमने 2 से बाग किया दोनों में तो बच्चा कर लो ना दोनों को अलग अलग ही कर लो चाहे तुम यह 248 यह दो छंग बारा इक्वल कितना आगे 4 बटा चाह या नि आप कह सकते हो क्य do am a 5-12 चो तुल्विन है एक्वालेंट फ्रेक्स्ण है फोर अपांशिक से इसको फिर से बाक कर दो यह दो हो जायगा यह तीन हो जायगा यानी 8 बटा 4 का 11, 4 बटा 6, 2 बटा 3 ये सब है अगर हम पूछे कि 2 बटा 3 का 11 बताओ बटा तो 2 बटा 3 की 11, 4 बटे 6 या 8 बटे बार ये भी है समझ गए न? इसके अकार्डिंग और कुछ बना सकते हो चलो मैं 15 से गुड़ा कलूं दोनों में तो 15 बटा 3 का 11, 30 बटा 45 भी है क्या किया मैंने 15 से मल्टीपल किया दोनों में उपर नीचे और क्या लेकिन एक बात और समझ लो बच्चा अब ये 30 बटा 45 इसकी तुलबिन नहीं है क्यों? किसी भी इत कंडिशन में आएगा ही नहीं कि समझ गए ना तो यानि ये दोनों क्या है आपस में ये दोनों तुलबिन है और बिटा ये दोनों और ये चुटकी वाली ये ये तीनों तुलबिन है आपस में ये तीनों ये दोनों और ये समझ गए न यह होता equivalent fraction उमीद करते हैं आप fraction का type समझ गए होंगे एक होती बड़ी खतरनाक बितत अभिन बितत अभिन के बारे में हमें हापे discuss नहीं करेंगे किसी काम की नहीं होती वो तो फिलहाल आज की ये class यहीं पर खतम करेंगे आप सभी उमीद बना के रखिए अगर आप complete class जल्दी फी जल्दी पढ़ना चाहते हैं ये 10 मिनट की class आप 10-10 गंटा पढ़ना चाहते हैं तो पूरा कोर्स एक साथ ले सकते हैं आप हमारी premium class जोईन कर सकते हैं PBR study का app पे ले इस्टोर से डाउनलोड करें डिस्क्रेप्शन में लिंक दी गई है जदा जनकरी के लिए नमबरों पर संपर करिए सुबद 10 से साम 6 बजे की बीच फोन कॉल करिए आपको हमारे जो भी एसिस्टेंट है पूरी सहायता करेंगे और हाँ कल की class में पढ़ेंगे सरली करन याद रखना simplification क्या बोलते हैं simplification of fraction जैसे यह भी न दी गई है इसको काड़ते पीड़ते कैसे हैं